दस साल बाद जम्मू कश्मीर के कुलगाम में मतदाता विधान सभा चुनाव में वोट डालने के लिए अपने घरों से बाहर निकले हैं यहां बेरोजगारी लोगों के लिए एहम मुद्दा है इसके अलावा कई और मुद्दे भी हैं जिनका लोग समानहान चाहते हैं मुद्दा जम्मू करता हैं बेरोजगारी है। मुकमर बेरोजगारी है। M M A P R G G वाले वो तरु चाय पिएते हैं चाय बेजते हैं बाजारों में इसलिए हम मुद डालने के लिए में जब हमें कुश अछा मिले ऐँ और क्या दस सालों के बाद विदान सभा आँ विदान सभा चनाव हो रहा है लंबा इंतिजार करना पारा है यह तो आज खुश किसमिती है कि हमें आज वोट डाला है सबस्पर वोट डाले हैं अपने गाउन के वेबुदी के लिए हमें वोट प्राबली में यहां इसलिए क्या क्या समस्य आए हैं बहुत समस्य है हस्पिताल की प्राबलिम है पावर की प्राबलिम है पानी की प्राबलिम है विरोजगारी है इसलिए अपने कंडिर को वोट डालने आए हैं वोटिंग सेंटर पर कई नौजवान भी है जो पहरी बार अपने मतादिकार का इस्तेमाल कर रहे हैं वोट एक्साइड़ था वोट डालने के लिए जी सर जी सर पिछले दस साल से यहां से हकूमत नहीं थी बेरोजगारी बहुत बढ़ चुकी है इसलिए सर जी सर मैं पढ़ता हूँ जी मैं ग्रेजवेशन करता हूँ जी सर इसलिए तो वोट डाला है बला होने के लिए अगस्त 2019 में अनुचे 370 के खत्म होने के बाद जम्मू कश्मीर में पहली बार विधान सभा चुनाव के लिए वोट डाले जा रहे हैं आधिकारे काकलों के मताबक जम्मू कश्मीर में 18 से 19 साल के करीब 1,23,000 नौजवान, 28,000 से जादा दिव्यांग और 85 साल से जादा उम्र के करीब 16,000 बुज़र्ग फर्स्ट फेज में अपने मताधिकार का इस्तेमाल करेंगे